दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप direct video calling कैसे लगा सकते हो अपने मोबाइल फ़ोन से, ठीक है? आप नॉर्मली ऐसे कॉल लगाते होंगे, बट आपको यहाँ पे वीडियो कॉलिंग का ऑप्शन नहीं मिल रहा है या फिर मिल रहा है तो आप कैसे लगा सकते हैं ये भी बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, बहुत सारे लोगों को ये direct video calling का ऑप्शन नहीं मिल पाता है, तो इसके लिए आप सबसे पहले अपना प्ले स्टोर ओपन करके फ़ोन बाय गूगल का जो ये डायलर है ना, इसको आप अपडेट कर लीजिए। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे ये अपडेट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। सो सिंपल से अपने मोबाइल फ़ोन का प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। और क्या होता है कि गाइज बहुत सारे फ़ोनों में ओल्ड वर्जन हो जाने के कारण वीडियो कॉलिंग नहीं लग पाता है। और एक बात और गाइज, अगर आपका सामने वाला का जियो का सिम है और आपका भी जियो का सिम है तो नेट बंद भी रहेगा ना तो भी वीडियो कॉलिंग हो जाएगा विदाउट व्हाट्सअप का भी, ठीक है। डाटा ऑफ रहने के बाद भी जियो टू जियो फ्री रहता है वीडियो कॉलिंग, ऐसा कुछ सिस्टम है। तो आप यहाँ पे प्ले स्टोर ओपन कीजिए, मैं मेन पॉइंट पर आता हूँ। और आपको यहाँ पे फ़ोन बाय गूगल सर्च कर लेने के बाद इसको आप अपडेट कर लीजिए। ये गूगल का डायलर है और इसको अपडेट करेंगे तभी ये वीडियो कॉलिंग का ऑप्शन मिलेगा, तो आप अपडेट ज़रूर से कर लीजिएगा। तो इसको मैं अपडेट होने देता हूँ और आपको एक और सेटिंग करके मैं बता देता हूँ। तो यहाँ से चलिए अपडेट हो रहा है, तब तक बैक आइए। और गाइस आपको क्या करना होगा, यहाँ पे ध्यान से देखिए, यहाँ पे अपडेट तो अभी ये हो रहा है तो इसको मैं अपडेट होने देता हूँ। ये जो देखिए जो डायलर है ना, इस पर लॉन्ग प्रेस कीजिए, थोड़ा टाइम तक टच कीजिए, उसके बाद आपको एक ऐप इन्फो का ऑप्शन मिलता है, देख सकते हो ऐप इन्फो के ऑप्शन पर सिंपल सा क्लिक कर लेना है, ठीक है। आप जैसे यहाँ पे आ जाओगे उसके बाद आपको यहाँ पे क्लियर डाटा वगैरह कर लेना है, तो आप कर लीजिएगा। और यहाँ पे फोर स्टॉप का ऑप्शन पे क्लिक करके फोर स्टॉप कर दीजिए, इससे जो भी वायरस वगैरह चल रहे थे वो सारे क्लीन हो जाते हैं। और आपको परमिशन का ऑप्शन पे आके कैमरा का परमिशन चेक कर लेना है। क्या होता है कि वीडियो कॉलिंग तो कैमरे से ही लगते हैं, कैमरा ऑन रहेगा तभी ये होगा, तो कैमरा का परमिशन आप अलाउ कर दीजिएगा और आप चेक कर लीजिएगा कि ये सब ऑन है कि नहीं है। तो परमिशन आप ज़रूर से डायलर का चेक कर लीजिएगा और आपका हंड्रेड परसेंट वीडियो कॉलिंग लगेगा अगर आपका न्यू वर्जन वाला फ़ोन है तो। क्या होता है कि बहुत सारे ओल्ड वर्जन वाले फ़ोन होते हैं, पुराने ज़माने का, मतलब दो साल चार साल पुराना फ़ोन है, तो अपडेट फ़ोन को कर लेना है। फ़ोन अपडेट करने के बाद आपका वीडियो कॉलिंग लगेगा। Thank you so much. Dot तो।